हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? लेकर आ गया हूँ एक नई वीडियो। इस वीडियो में आज बात करेंगे एक नई भर्ती के बारे में जो है Bihar police SI recruitment 2020, जिसके अप्लाई ऑनलाइन के फॉर्म जो शुरू हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो भर्ती आई है Bihar police sub inspector sergeant online form 2020। तो इन पोस्टों के लिए जो भर्ती आई हुई है, तो हम बात करेंगे कि इसमें जो टोटल वैकेंसी है वो कितनी है। आप जहाँ पे देख सकते हैं 2213 जो इसमें वैकेंसी है टोटल। और अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो आप जहाँ पे एक बार चेक कर लेना, जनरल EBC BC EWS के लिए 700 रुपये जहाँ पे इन्होंने फ़ीस रखी है। SC ST candidate के लिए 400 रुपये फ़ीस है। इस फीस को आप ऑनलाइन मोड के द्वारा भी इसको जमा करवा सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट डेट की हम बात करते हैं कि जे फॉर्म जो स्टार्ट हुए थे 16 अगस्त को जे शुरू हो गए थे, फिल होना शुरू हो गए थे और लास्ट डेट है इसकी 24 सितंबर 2020। एज लिमिट, उसके बाद एज लिमिट की बात करते हैं तो इसमें मिनिमम एज है जो 20 साल है और इसमें मैक्सिमम एज जनरल और EWS male candidate के लिए जो 37 साल है। Maximum age for general, EWS, BC, EBC और फीमेल कैंडिडेट के लिए 40 साल इन्होंने जहाँ पे एज लिमिट रखी है। और आप देख सकते हैं BC, EBC, SC ST candidate के लिए 42 साल जहाँ एज लिमिट रखी है। तो इसमें एज रिलैक्सेशन भी मिलेगी आपको एप्लीकेबल एज पर रूल के आधार पर। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन। इसमें सबसे मेन जो बात है क्वालिफिकेशन। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो है ग्रेजुएशन। आप किसी भी जो स्ट्रीम में, सब्जेक्ट में आपने जो ग्रेजुएशन की होनी चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिल करने के लिए एलिजिबल होंगे। और उसके बाद हम बात करते हैं फिजिकल एलिजिबिलिटी डिटेल्स की, कि इसमें क्या क्या इन्होंने हाइट मांगी गई है, क्या क्या इन्होंने चेस्ट हाइट और क्या क्या रनिंग जो क्राइटेरिया इन्होंने रखा है। जहाँ पे मेल कैंडिडेट की सबसे पहले हम बात करते हैं तो आप जहाँ पे देख सकते हैं जनरल BC height इन्होंने रखी है 165 सेंटीमीटर, चेस्ट 81 से लेकर 86 जो सेंटीमीटर हाइट, हाई जंप इन्होंने रखा है 4 फीट का और लॉन्ग जंप 12 फीट का इन्होंने रखा है। और रनिंग है 1 माइल इन जो 6.5 मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। तो SC ST जो कैंडिडेट है उनके लिए जहाँ पे 160 सेंटीमीटर इन्होंने हाइट रखी है और चेस्ट 79 से लेकर 84 तक, और बाकी वही इन्होंने जो क्राइटेरिया बाकी सभी कैंडिडेट के लिए इक्वल रखा है जहाँ पे। और अब बात करते हैं कैंडिडेट के लिए, जो फीमेल कैंडिडेट है वो किसी भी कैटेगरी की हो उनके लिए जहाँ पे हाइट 155 सेंटीमीटर रखी है। और चेस्ट हाई जंप की बात करते हैं तो 3 फीट का और लॉन्ग जंप 9 फीट का इसमें हाई जंप है। और इसमें रनिंग है जो 1 किलोमीटर इन 6 मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। तो जहाँ पे आपको बता दूं कि जो पोस्ट है, टोटल पोस्ट की बात करते हैं हम, तो टोटल पोस्ट है 2213 इसमें जो टोटल पोस्ट है।
तो उसके बाद बात करते हैं इन डिटेल को। दो जो वैकेंसी निकली है अलग अलग, उनमें जो डिवाइड किया है। पहली वैकेंसी है इसमें जो पुलिस सब इंस्पेक्टर जो 1998 जो इसमें पोस्ट है, और उसके बाद जो सार्जेंट पोस्ट है उसके लिए 215, जहाँ पे टोटल वैकेंसी जो निकाली है इन्होंने। तो इसका जो अप्लाई का लिंक है वो शुरू हो चुका है, अप्लाई इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। और जहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस फॉर्म को जो अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो भी फिल कर सकते हैं, बट आपको जैसे कि जहाँ पे जो एससी कैंडिडेट होते हैं किसी दूसरी स्टेट के, पर जब आप वहाँ फिल फॉर्म करोगे तो आपको जनरल में ही रखा जाएगा और आपको जनरल की ही फ़ीस पे करनी होगी। तो चलिए इसका जो नोटिफिकेशन का जो लिंक है इसको डाउनलोड करते हैं। तो हमारा जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है। आप जहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा है BIHAR police अवर सेवा आयोग जो है इसमें लिखा है, और इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप जहाँ पे भी विजिट करके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और इस वेबसाइट पे और अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसमें जो वेतन है। सबसे पहले हम इसमें जो सैलरी की बात करते हैं तो पुलिस सब इंस्पेक्टर की जो सैलरी है वो जहाँ पे इन्होंने लेवल 6 की जो बताई है, जैसे कि 35,400 से लेकर 1,12,400 तक इसकी जो इन्होंने जो पे हो सकती है। तो सार्जेंट की आप जहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी पे है, तो इसकी भी सेम ही है। तो इनकी पोस्टों की संख्या भी चेक कर सकते हैं कि कितनी कितनी पोस्ट इसमें निकली है। और उसके बाद बात करते हैं पुलिस इंस्पेक्टर जो वैकेंसी है उसके लिए आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आपकी जो परीक्षा होगी, आपकी लिखित परीक्षा होगी। पहले आपकी दो लिखित परीक्षा होगी। पहले आपकी जो परीक्षा होगी उसमें 200 अंक का आपका जो पेपर होगा, उसमें 100 क्वेश्चन होंगे और 2 घंटे की उसमें ड्यूरेशन होगी टाइम की। यहाँ पे सब कुछ लिखा है इन्होंने, आप एक बार इसको पढ़ लीजिएगा या वीडियो को पॉज करके या डाउनलोड करके भी इसको चेक कर लेना। इसमें बताया गया है इसमें 30% जो अंक प्राप्त करने वाले कैंडिडेट हैं उनको असफल घोषित किया जाएगा, यानी कि आपको 30% से अधिक मार्क्स लाने जरूरी हैं, तभी आप सेकंड परीक्षा में आप बैठ सकोगे। तो इन दोनों परीक्षा को पास करने के बाद आपका जो फिजिकल होगा उसके बाद आपकी जो सिलेक्शन हो पाएगी। इन दोनों परीक्षाओं में नेगेटिव मार्किंग भी है, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं 0.2 अंक काटा जाएगा आपको गलत जो उत्तर देने के लिए। इसमें जो कैंडिडेट टाई होंगे, टाई अप होगा जिनका, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनमें क्या क्या इन्होंने जो दिया है कि टाई को कैसे इन्होंने सॉल्व करना है और किस कैंडिडेट को चूज़ करना है। तो जहाँ पे बहुत सारी इन्होंने जो इन्फॉर्मेशन दी है, आप इस एक बार इसको चेक कर लीजिएगा और फिर इस फॉर्म को फिल कीजिएगा।
फिजिकल मेजरमेंट की बात करें तो जहाँ पे इन्होंने जो हाइट वगैरह वो सब इन्होंने दिया है, आपका जो चेस्ट हो गया जो सभी दिया है, और आपकी दौड़ के लिए जो शारीरिक जो आपकी दक्षता परीक्षा होगी वो उसके बारे में भी जहाँ पे इन्होंने बताया है। जहाँ वैकेंसीज को इन्होंने जो कैटेगरी वाइज जो डिवाइड किया है, आप जहाँ पे चेक कर लेना कि कितनी कितनी हमारी जो कैटेगरी है उसमें जो वैकेंसी इन्होंने रखी है, जे आप एक बार चेक कर लेना। पहला जो इन्होंने जो बताया था वो था सब इंस्पेक्टर के लिए BIHAR police के लिए। अब जो है सेकंड पोस्ट जो सार्जेंट है उसके लिए जहाँ पे पोस्ट के लिए इन्होंने बताया है कैसे इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा। तो इसमें भी जो आपने दौड़ है, जो आपके जो ऊंचाई है, हाइट है, लंबी कूद है और गोला फेंक, उसके बारे में जहाँ पे बताया गया है। और इसमें भी पोस्टों को कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है और एक बार इसको भी चेक कर लेना। ये सार्जेंट की पोस्ट के बारे में बताया गया है। और अब आपको जहाँ पे इन्होंने बताया कि आपको कैसे इसको ऑनलाइन फॉर्म को फिल करना है, तो आप जहाँ पे इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके अपने जो फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं। फीस स्ट्रक्चर की भी जहाँ पे बात कर लेते हैं, फीस स्ट्रक्चर जहाँ पे कितने कितने इन्होंने रखा है, तो एक बार इसको भी चेक कर लेना। तो अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इन्होंने जहाँ पे एक नोट दिया है कि इसको एक बार आप चेक कर लेना कि आप जो ग्रेजुएशन है वो आपकी कंप्लीट होनी चाहिए 1 अगस्त 2020 से पहले आपकी ग्रेजुएशन पास होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और एक्स सर्विसमैन के लिए 1 जनवरी 2020 तक आपकी जो ग्रेजुएशन है वो पास होनी चाहिए, जहाँ पे इन्होंने जो बताया गया है। तो फ्रेंड्स, इस फॉर्म को फिल करने के बाद जो एप्लीकेशन नंबर होगा आपको इसको संभाल के रखना है। वैसे कई बार आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो फॉरगेट नहीं होता, इसलिए आपको इसको संभाल कर रखना होगा, बहुत ज़रूरी है। तो गाइस, ये थी इस नोटिफिकेशन में जानकारी जो आपको मैंने बताई है। और आपने इस नोटिफिकेशन को अगर डाउनलोड करना हो या ऑनलाइन जो फॉर्म फिल करना हो तो आपको दोनों ही जो लिंक है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। आप वहां पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे और इस PDF को आप जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, ये थी इन्फॉर्मेशन जो भर्ती आई है जो BIHAR जो पुलिस की तरफ से। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपको कोई सजेशन हो तो कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।